Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. तो जैसे आप जानते हो कि आज हम CLASS 10 ICSE CHEMISTRY का जो चैप्टर नंबर वन है, जिसका नाम है Periodic Table, उसको स्टार्ट करने वाले हैं। और हाँ, ऊपर जितने भी चैनल और जो पेजेस हैं उनके जो लिंक्स है वो हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। सो देखिए बेटा, आज हम सिर्फ इंट्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे। आज हम ये बात करेंगे कि एक्चुअली में Periodic Table दिखता कैसे है और उसमें उसके जो, जो सेलिएंट फीचर्स हैं वो क्या-क्या हैं, ठीक है। लेकिन उससे पहले आज हम स्टडी करेंगे पहले एलिमेंट्स के बारे में। देखिए नाइन्थ क्लास के अंदर आपको ऑलरेडी मैंने एलिमेंट्स के बारे में बता दिया था। आज मैं फिर उसके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ कि जो एलिमेंट्स हैं हम, अ, उन प्योर सब्सटेंसेस को कहते हैं बेटा। एक्चुअली क्या है, वो प्योर सब्सटेंसेस ही हैं जो एक्चुअली एक टाइप ऑफ एटम से ही बने होते हैं। जैसे कि अगर मैं एक बहुत सिंपल सा एग्जांपल दूं कि मेरे पास मान लो सोडियम है, ठीक है। अगर मैं सोडियम को देखता हूं तो उसके अंदर अगर मैं एक सोडियम का, अ, मतलब सब्सटेंस लेता हूं तो उसमें सिर्फ सोडियम के एटम्स ही पाए जाएंगे, राइट। और अगर मैं एक ऑक्सीजन गैस के बारे में बात करता हूं, ठीक है, तो उसके अंदर आपको ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स ही मिलेंगे, लेकिन वो जो मॉलिक्यूल्स आपको मिलेंगे वो ऑक्सीजन एटम से ही बने होंगे, राइट। लेकिन अगर मैं बात कर रहा हूँ कार्बन डाइऑक्साइड गैस की, तो उसके अंदर ऑफकोर्स कार्बन डाइऑक्साइड के मॉलिक्यूल होंगे, लेकिन उनके अंदर जो है दो डिफरेंट एटम्स जुड़कर वो बना हुआ है, तो बेसिकली वो कंपाउंड है। तो ये समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है बेटा कि एलिमेंट्स का बेसिकली मतलब क्या होता है। आ, अगर आप ध्यान से नाइन्थ के अंदर पढ़ेंगे तो वहां पे बोला गया हुआ है कि एलिमेंट्स जो है उनके अंदर मॉलिक्यूल्स होते हैं, लेकिन वो मॉलिक्यूल्स जो है वो आगे तीन टाइप के होते हैं, monoatomic molecule, diatomic molecule, triatomic molecule. तो, अ, इसमें कंफ्यूज नहीं होना बेसिकली कि एलिमेंट्स का मतलब क्या होता है, राइट। अगर मैं मेटल की बात करूंगा तो ऑब्वियस सिंगल एटम के बारे में ही बात हो रही है, अगर मैं ऑक्सीजन की बात करूंगा तो, अ, डबल एटम के बारे में बात हो रही है, राइट। सो, अ, लेकिन ये नहीं, अ, एलिमेंट माना जाएगा बिकॉज इसके अंदर दो डिफरेंट टाइप के एटम से मिलकर ये मॉलिक्यूल बना हुआ और इससे बना हुआ कार्बन डाइऑक्साइड का गैस है, तो ये नहीं होगा, ठीक है। चलिए अब आगे बात करते हैं। देखिए बेटा, उसी नाइन्थ क्लास के अंदर हमने आपको समझाया था डोबेराइनर के बारे में। हमने नहीं, बेसिकली आपने खुद नाइन्थ में पढ़ा हुआ है, हम तो अभी वहां पर अपलोड करेंगे। सो, आपने पढ़ा था बेटा डोबेराइनर के बारे में, आपने पढ़ा था न्यूलैंड्स के बारे में, आपने, अ, मेंडलीव्स के बारे में पढ़ा था कि कैसे उन्होंने एलिमेंट्स को क्लासीफाई किया था। आज हम थोड़ा सा और एक बार फिर से हम इसको थोड़ा स्टडी करते हैं, ये क्या-क्या चीजें हैं। सो देखिए बेटा, डोबेराइनर ने बेसिकली क्या किया था, उन्होंने, अ, एलिमेंट्स थे उनके तीन तीन के ग्रुप बनाए थे, तीन एलिमेंट्स लिए, ठीक है, उनका एक ग्रुप बना दिया और उनको इस तरह से चूज किया कि पहली बात तो उनकी सिमिलर प्रॉपर्टीज होनी चाहिए, राइट। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज है बेटा इसमें समझने वाली वो है कि इनकी जो प्रॉपर्टीज थी वो सिमिलर थी।
दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात ये थी कि जो बीच वाला एलिमेंट था ना बेटा, उसका एटॉमिक वेट बाकी दो दिए गए एलिमेंट्स के अर्थमेटिक मीन के मतलब बराबर था। मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूँ। देखिए जैसे कि मेरे पास ये है, ठीक है, इसमें हमारे पास क्या है, आ, मेरे पास कैल्शियम है, स्ट्रोंशियम है, एसआर, एंड उसके बाद बेटा बेरियम है। तो अगर आप इनके एटॉमिक मासेस को देखो बेटा, यहाँ पे 137, ये 40 है, अगर इन दोनों का एवरेज निकाला जाए तो वो 88.5 आता है। तो मतलब जो स्ट्रोंशियम है उसका 88 है, तो इसलिए उसको बेटा अरेंज इस तरह से किया गया कि इन दोनों के बीच में, तो बीच वाले का अगर मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ बेटा कि ये जो बीच वाला है इसका एटॉमिक वेट इन दोनों के अर्थमेटिक मीन के बराबर होगा। तो इस तरीके से बेटा उसको अरेंज किया गया था। एक एग्जांपल और दे देता हूँ, जैसे कि यहाँ पर है क्लोरीन है, ब्रोमीन है, आयोडीन है। अब इसको ये जो ट्रायड आप यहाँ पे देख रहे हो बेटा, ये जो 80 नंबर आप देख रहे हो ये कहाँ से आया? पहले तो 127 किया, प्लस 35 किया बेटा, ठीक है, एंड uh, उसके बाद बेटा इसको डिवाइड बाय टू कर देंगे तो इसको बेटा अर्थमेटिक मीन कहते होते हैं, राइट। अब हमने क्या करना बेटा, 127 plus 35 divide by two, तो जब आप इसको ऐड करते हो बेटा तो आप अच्छी तरह जानते हो कि यहाँ पर आपके पास आ जाएगा जैसे सेवन एंड टू बेटा one carry, so that will be six बेटा, और यहाँ पर आपके पास आ जाएगा दैट इज वन, ठीक है। तो 162 बेटा आपके पास बन रहा है, डिवाइड बाय टू कर लीजिए। जैसे डिवाइड बाय टू करेंगे तो बेटा आपके पास लगभग 81 आ जाएगा। तो जो बी आर है बेटा, एक तो उसकी सिमिलर प्रॉपर्टी है as compare to chlorine and iodine, ठीक है, उसी ग्रुप में पाया जाता है, ठीक है, और इसका जो वेट है वो लगभग इसके अर्थमेटिक मीन के बराबर है। तो इस तरीके से बेटा उनको अरेंज किया गया था। I hope बेटा आपको डेबोनियर ट्राइड्स के बारे में समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए अब हम आगे जो है इसके बारे में स्टडी करते हैं। फिर बेटा हमारे पास नेक्स्ट आता है न्यूलैंड्स, जो इसका नेक्स्ट था वर्जन। उन्होंने एक्चुअली क्या किया कि जितने भी आपके एलिमेंट्स थे उनको अरेंज किया गया in the increasing order of their mass number. बेटा एटॉमिक मास के हिसाब से उनको अरेंज किया गया इंक्रीजिंग ऑर्डर में, ठीक है। उनका ये मानना था और एक्चुअली ये दिख भी रहा था कि जो भी आपका आठवां एलिमेंट था ना, उसका जो फिजिकल और जो केमिकल प्रॉपर्टी है वो हमारे जो सबसे पहला एटम आपका अरेंज किया गया, पहला एलिमेंट जो अरेंज किया गया है उसके साथ रिजेम्बलेंस थी। मतलब उसके साथ वो मतलब लगता था कि वो दोनों की जो फिजिकल है, दोनों की केमिकल प्रॉपर्टी है वो सेम है। जैसे कि अगर मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे A B C D E F G है ना, तीन तीन छः और एच है। तो ये जो आठवां एलिमेंट है बेटा, ये वाला एच वाला जो है one two three four five six seven eight, आठवां जो एलिमेंट है इसकी केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टी ये जो पहले वाला है ना बेटा, इसके केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टी के साथ रिजेंबल करता था, तो उसने उसको उस तरीके से अरेंज किया। उसके बाद आए बेटा मेंडलीव्स। तो मेंडलीव ने क्या किया, आपके उस टाइम ना 63 एलिमेंट्स थे, उन 63 एलिमेंट्स को एक्चुअली में अरेंज किया गया in the increasing order of their atomic mass. उन्होंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि उनके उन, उन्होंने ही एक लॉ दिया था और वो लॉ ये था कि the प्रॉपर्टीज ऑफ एलिमेंट्स, जो एलिमेंट्स की जो प्रॉपर्टीज है ना, are the periodic functions of their atomic mass. मतलब एटॉमिक मासेस के ऊपर बेस्ड होती है किसी एलिमेंट की प्रॉपर्टी। लेकिन आगे जाके ये समझ में आ गया था कि एक्चुअली ये एटॉमिक मास नहीं है, एटॉमिक नंबर होता है। लेकिन चलिए अभी हम बात पहले मेंडलीव की कर लेते हैं। तो मेंडलीव ने क्या किया, उन्होंने उस टाइम जो 63 एलिमेंट्स थे उनको अरेंज किया गया वर्टिकल कॉलम्स में एंड हॉरिजॉन्टल रोज में। वर्टिकल कॉलम्स का जो नाम था वो ग्रुप था, हॉरिजॉन्टल जो रोज थी उनका नाम बेटा पीरियड था, तो उसमें इनको अरेंज किया गया था। और साथ ही साथ उन्होंने कई स्पेस छोड़ी थी, आ, उनको मतलब इस बात की प्रेडिक्शन थी, उन्होंने किया भी था कि अभी और कई एलिमेंट्स जो है वो डिस्कवर होने वाले हैं, ठीक है ना। लेकिन उनके इस टेबल की सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम थी वो यही थी कि उस टाइम, ठीक है, जो रेयर अर्थ मेटल्स है बेटा, वो उनकी पोजीशंस को इसी मेथड से, मतलब उनकी पोजीशन को मतलब अच्छी तरह जस्टिफाई नहीं कर पाए। और दूसरी बात, वहां पे आइसोटोप्स की जगह नहीं थी, तो इसलिए उनका ये जो मॉडल था वो फेल हो गया। उसके बाद क्या हुआ, बाद में ये जो डिफेक्ट था ये ठीक किया हेनरी मोजले ने, और उन्होंने इंट्रोड्यूस किया अपना मॉडर्न Periodic Table. और ये जो जो आपका मॉडर्न Periodic Table था बेटा, ये एक्चुअली बेस्ड था एटॉमिक नंबर पर। अब एटॉमिक नंबर पे क्यों था? क्योंकि जब हम किसी एटॉमिक नंबर के बारे में बात करते हैं तो हम बात करते हैं कि कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं डिफरेंट एनर्जी शेल्स के, डिफरेंट एनर्जी शेल्स पे, ठीक है। तो बेसिकली ये नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पर डिपेंड करता है। और किसी भी एलिमेंट की जो फिजिकल और जो केमिकल प्रॉपर्टीज होती है वो एक्चुअली में उसके मास नंबर पर नहीं बल्कि उसके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एंड उनके अरेंजमेंट पे डिपेंड करता है। यहाँ पर जो मोजली थे उनका ये कहना था कि एक्चुअली में नंबर ऑफ जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो एक्चुअली रिस्पॉन्सिबल होते हैं, या नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन या उनकी जो अरेंजमेंट है एक्चुअली वो रिस्पॉन्सिबल होती है किसी एलिमेंट की फिजिकल या केमिकल प्रॉपर्टीज के लिए। तो इसलिए उन्होंने क्या किया, आपके जितने भी एटम्स थे बेटा उनको एटॉमिक नंबर के हिसाब से, मतलब इंक्रीजिंग एटॉमिक नंबर के हिसाब से उनको अरेंज किया गया, ठीक है। तो बाद में जैसे मेंडलीव ने अपना स्टेटमेंट दिया था तो मोजले ने अपना स्टेटमेंट दिया, उन्होंने कहा it states that, कहता द फिजिकल, ठीक है, ये जो आपके जो फिजिकल एंड जो केमिकल प्रॉपर्टीज है बेटा, फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज है किसी एलिमेंट की, वो एक्चुअली पीरियोडिक फंक्शंस हैं किसका, उनके एटॉमिक नंबर का। तो एटॉमिक नंबर को देखकर हम आसानी से किसी के फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज को बता सकते हैं। और मेंडलीव कहता था कि एटॉमिक मास बताता है, नहीं, एक्चुअली एटॉमिक नंबर बताता है, क्योंकि atomic number number of electrons को बताता है और नंबर ऑफ शेल्स के बारे में भी नॉलेज दे देता है। उसके बाद बेटा हमारे पास जो नील बोहर है उन्होंने क्या किया, इसी चीज को एक्सटेंड करके एक बड़ा सा मॉडर्न Periodic Table बनाया जिसको लॉन्ग फॉर्म ऑफ Periodic table कहा जाता है। अब जब अगर आपसे कोई पूछे कि Periodic Table का क्या मतलब है तो आप बोलेंगे एक टेबुलर अरेंजमेंट है एलिमेंट्स की ग्रुप्स के अंदर एंड पीरियड्स के अंदर, जो हाईलाइट करती है regular trending in properties of elements के। मतलब ये कि जब आप उसको ध्यान से देखते हो ना तो आपको एक बात तो समझ में आती है कि उस ग्रुप के अंदर जितने भी आपके एलिमेंट्स पाए जाते हैं उनकी जो प्रॉपर्टी है वो एक जैसे बिहेव करते हैं वो, ठीक है। सो, मेरे कहने का मतलब सिर्फ इतना है बेटा कि ये जो long form of modern periodic table है आज की डेट में हम इसी को ही स्टडी करते हैं। अब बात आती है कि ये दिखता कैसे है, तो ये रहा आपका long form of periodic table of elements, ठीक है। I hope बेटा आपको ये जो हिस्ट्री मैंने बताई है प्रॉपर इसकी कि कहाँ से शुरू हुआ, कैसे शुरू हुआ, मेंडलीव ने क्या सोचा था, क्या गलतियाँ थी और क्यों नील बोहर ने फर्दर जाके उसको फर्दर एक्सटेंड किया, I think ये सब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है ना। चलिए अब बेटा हमने स्टडी करना है जो इस Periodic Table के, ये जो मॉडर्न Periodic Table हमने जो स्टडी करना है इसके सेलिएंट फीचर्स क्या है, आज हमने बेटा इसको स्टडी करना है। नेक्स्ट लेक्चर में मैं पीरियोडिसिटी जो है वहाँ से बेटा इसको शुरुआत करूँगा, ठीक है। तो देखो बेटा सबसे पहले इसके ग्रुप वन की बात कर लेते हैं। बेटा अगर आप इन टोटल इस Periodic Table को देखें तो यहाँ पर आपको 18 ग्रुप्स दिखाई देंगे। ग्रुप्स कौन से होते हैं बेटा? ये जो आपके वर्टिकल कॉलम आपको दिखाई दे रहे हैं ना बेटा, इसी को ग्रुप कहा जाता है। हर एक ग्रुप की अपनी एक खास बात होती है। जैसे कि अगर मैं फर्स्ट ग्रुप के बारे में बात करता हूँ तो वो आपको एक बात मैं आपको ये भी बताता हूँ बेटा, जो भी इनका ग्रुप नंबर होता है ना वो एक्चुअली ये बताने में हेल्प करता है कि उनके आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे। एंड ये जो चीज एप्लीकेबल है ये फर्स्ट टू और उसके बाद 13, 14, 15, 16 एंड 17 पर एप्लीकेबल है। मैं आपको मैं आपको धीरे धीरे हर चीज समझाता हूँ, एक एक करके बताऊँगा ताकि आपको सब समझ में आए कि मैं कर क्या रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए बेटा जो हमारा ग्रुप वन है, ग्रुप वन मतलब इसकी बात हो रही है बेटा, इसकी बात हो रही है, ठीक है। ओके, सो इनको आ, बेटा कहा जाता है एक alkali metals, except hydrogen, hydrogen नहीं बेटा, ठीक है। मतलब ये है कि अगर ये इनको पानी से रिएक्ट कराया जाए तो ये स्ट्रॉन्ग एल्कलीज हमें बना के देते हैं, ठीक है। तो ये बेटा सबसे पहला ग्रुप का फीचर है, मतलब सेलेंट फीचर्स है आपके। उसी तरह अगर मैं दूसरे की बात करूँ बेटा, जैसे ये फर्स्ट वाले का था, अभी मैं सेकंड वाले की बात कर रहा हूँ बेटा, इसको अल्कलाइन अर्थ मेटल का नाम देते हैं। एंड ऑफ कोर्स जो ये पहले वाले हैं ना बेटा, इससे थोड़ा सा ये वीक होते हैं, ठीक है, थोड़ा वीक एल्कलीज इनके ये बनाते हैं as compare to the first one. बेटा ये सारी बातें इसलिए हैं क्योंकि देखो जो फर्स्ट वाला है उसके आउटरमोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन होता है, इसके वाले में देखें तो आउटरमोस्ट शेल में टू इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। तो मतलब ये सारी चीजें ना बेटा, मैंने जैसे आपको कहा कि ये जो अब मॉडर्न Periodic Table हम स्टडी करते हैं, इसमें हर एक एलिमेंट की जो प्रॉपर्टीज है वो इस बात पे डिपेंड करता है कि उनके कितने इलेक्ट्रॉन्स है, उनको किस तरह से अरेंज किया गया है, सब कुछ उसके बेसिस पे है बेटा, ठीक है। तो अभी तो हम सिर्फ ये देख रहे हैं, आज के लेक्चर के अंदर सिर्फ हमने ये देखना है कि Periodic Table दिखता कैसे और इसका मतलब क्या है, ये है क्या इनके अंदर, सब कुछ हो क्या रहा है, तो बस आज हमने ये स्टडी करना है, ठीक है।
उसके बाद बेटा नेक्स्ट आता है हमारे पास, जैसे कि यहाँ से देखो ये आ गया three four five six seven eight nine ten और उसके बाद इलेवन। बेटा इनको कहा जाता है ट्रांजिशन मेटल्स, इनको ट्रांजिशन मेटल्स कहते हैं। और इनकी सबसे बड़ी खास बात यह है कि इनके जो आउटर मोस्ट जो शेल होते हैं ना बेटा, टू आउटर मोस्ट शेल, वो इनकम्प्लीट होते हैं। टू आउटर मोस्ट का मोस्ट का मतलब क्या होता है बेटा, जैसे कि अगर मान लेते हैं ये मेरा न्यूक्लियस है, तो ये देखिए ये, ये वाला है ना, तो ये वाला और ये वाला, ये दोनों ही इनकम्प्लीट होते हैं। लेकिन अगर आपको याद हो तो हमने क्या स्टडी किया था पहले, हमने ये स्टडी किया था कि जब भी इलेक्ट्रॉन हम भरते हैं शेल्स के अंदर, तो जब तक पहले वाला कंप्लीट नहीं होता तब तक हम आगे नहीं जाते। तो ये ना, ये ऐसा क्यों है, इनको ना, ये एक्चुअली डी ब्लॉक एलिमेंट्स है, इनके बारे में जो डिटेल स्टडी है वो तो ऑब्वियस है आप इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ की पढ़ाई में करेंगे, बट अभी के लिए बस आप ये समझ लीजिए कि थ्री से लेके ट्वेल्थ तक के जितने भी आपके एलिमेंट्स आपको दिखाई दे रहे हैं वो आपके डी ब्लॉक, डी ब्लॉक नहीं बोलूंगा, ट्रांजिशन मेटल्स बोलूंगा। और इनके आउटर मोस्ट जो दो शेल्स होते हैं बेटा वो आपके इनकम्प्लीट होते हैं। अभी के लिए प्लीज आप यही समझ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आता है बेटा थर्टी नंबर। देखिए ये पहले दो हो गए, तो पहले वाला अगर आप देखें तो क्या था, एल्कली मेटल्स था, दूसरा वाला एल्कलाइन अर्थ मेटल्स हैं, ये ज्यादा एल्कला मतलब एल्कलीज बनाते हैं when react with water, right, ये उससे थोड़ा वीक बनाते हैं। ये हमारे ट्रांजिशन मेटल के बारे में बात हो गई। अब हम बात करेंगे बेटा थर्टीन नंबर की। थर्टीन नंबर का जो सबसे पहला मेंबर है वो बोरोन है, इसलिए इसको बोरोन फैमिली कहा जाता है। अगर मैं फोर्टीन के बारे में बात करूंगा तो ये कार्बन है, तो नेक्स्ट आपका बेटा कार्बन फैमिली हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट है, अगर आप ध्यान से देखते हैं बेटा, नेक्स्ट वाला कौन सा है आपका, नाइट्रोजन है, तो ये नाइट्रोजन फैमिली कही जाएगी बेटा इसको, हम इनके नाम दे रहे हैं बेटा, ठीक है। उसी तरह बेटा हमारे पास जो हमारा ग्रुप सिक्सटीन है, अगर आप देख सकते हो बेटा जो सिक्सटीन ग्रुप है, अगर आप ध्यान से देखो यहाँ पे ऑक्सीजन से शुरू होता है तो इसको ऑक्सीजन फैमिली कहा जाता है। इन्हीं को कैल्कोजेंस भी कहा जाता है। अब इनको इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये ओर्स क्रिएट करते हैं, ओर्स बनाते हैं, ठीक है, तभी इनको कहा जाता है कैल्कोजेंस, because they are, इसका मतलब है ओर फॉर्मिंग, ठीक है, ओर्स बनाते हैं इसलिए। अच्छा, उसी तरह बेटा नेक्स्ट हमारे पास जो देखोगे तो हमारे पास ये जो आप देखते हो ना, ये सेवनटीन्थ नंबर जो ग्रुप है बेटा, इनको सभी को हेलोजेंस कहा जाता है। और हेलोजेंस इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये सॉल्ट फॉर्मर्स हैं। जब बेटा ये, ये जो चीज है ना, मतलब ये अगर मान लो जैसे मेरे पास NaCl है, सबसे सिंपल एग्जांपल आपको देता हूँ, NaCl, तो ये Cl क्या है, ये ये जो सेवनटीन ग्रुप है ना बेटा, इसी का देखो ये मेंबर है आपका जिसको क्लोरीन कहा जाता है, और ये ऑटोमेटिकली क्या होता है बेटा, ये हमारा सॉल्ट है, ठीक है, ये क्या है मेरा सॉल्ट है। तो ये सॉल्ट फॉर्मर्स होते हैं बेटा, ये सॉल्ट बनाने में हेल्प करते हैं। क्लियर हो गया बेटा, गुड। आगे नेक्स्ट है बेटा एटीन्थ नंबर। ये जो एटीन्थ नंबर है ना, ये इसको हम जीरो ग्रुप कहते हैं या नोबल गैस या इनर्ट गैसेस कहा जाता है। जीरो ग्रुप इसलिए कहते हैं बेटा, पहली बात सबसे इंपॉर्टेंट है, इनके जो आउटर मोस्ट शेल जो होते हैं ना बेटा वो कंप्लीट होते हैं। तो आउटर मोस्ट शेल कंप्लीट होने की वजह से इनकी जो वैलेंसी होती है बेटा वो तो ऑब्वियस हमारी जीरो हो जाएगी, ठीक है। अब दूसरी सबसे बड़ी बात यह है क्योंकि इनके आउटर मोस्ट शेल कंप्लीट होते हैं इसलिए they are very less reactive in nature. क्योंकि रिएक्शन के लिए क्या होता है, एक्सचेंज ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इंपॉर्टेंट होते हैं, बट जो शेल पहले से कंप्लीट है, जो इतना स्टेबल है, तो उसमें से इलेक्ट्रॉन को एक्सचेंज कराना तो of course it is very difficult, right. So इसलिए ये नॉन रिएक्टिव, मतलब ये नहीं कि रिएक्ट नहीं करते बट हाईली एक्सट्रीम कंडीशंस में होते हैं, बट अदरवाइज ये ज्यादा रिएक्टिव नेचर के नहीं होते बेटा आपके, ठीक है। तो इनको नोबल गैसेस या इनर्ट गैसेस कहा जाता है। फिर अब हमने कुछ इंपॉर्टेंट बातें करनी है बेटा, जैसे मैंने आपको पहले कहा था। ये देखिए यहाँ पे देखो ऊपर क्या लिखा हुआ है, इसको रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स कहा गया है, इनको नॉर्मल एलिमेंट्स भी कहते हैं बेटा, इनको हाँ मेन ग्रुप एलिमेंट्स भी कहा जाता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये जो नंबर है ना बेटा, जैसे वन टू और उसके बाद बेटा thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen, ये जो नंबर्स है ना बेटा, ये एक्चुअली हमें ये बताने में हेल्प करती है कि इनके आउटरमोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं। जैसे कि अगर मैं बात करता हूँ लिथियम की, तो मुझे पता है बेटा कि इस लिथियम के आउटरमोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है। अगर मैं बेरिलियम की बात करता हूँ तो मुझे पता है आउटरमोस्ट शेल में इसमें दो इलेक्ट्रॉन्स होंगे। उसी तरह अगर मैं बोरोन की बात करूँ तो आउटरमोस्ट शेल में तीन होंगे, इसमें चार होंगे, इसमें पांच होंगे, इसमें छह होंगे, इसमें सात होंगे। तो ये, ये मतलब ये इनके नंबरों से ना ये डिफाइन किया जा सकता है कि इनके आउटरमोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स आपके होंगे। क्लियर? ओके बेटा, इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास आता है पीरियड्स। अब बेटा पीरियड्स बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा, देखिए कैसे। देखिए सबसे पहली बात बेटा ये कि ये जो आप देख रहे हो, ये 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 जो आप वर्टिकल में जो कॉलम्स देख रहे हो बेटा, इन सबको ग्रुप्स कहा गया है, ये सब ग्रुप्स है बेटा आपके। और ये जो आप देख रहे हो बेटा यहाँ पर, मैं एक बार आपके लिए बनाता हूँ, ये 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 चीज इस तरह से, इस तरह से अगर आप जाएंगे, ये सारा का सारा है बेटा, ये ये सारा का सारा, इन सभी को बेटा पीरियड्स कहा गया है। तो अगर आप इसको थोड़ा सा मतलब ध्यान से अगर इसको देखेंगे तो you will see that कि इन टोटल कितने हैं, यहाँ पे सात पीरियड है। और आपको एक मजे की बात बताऊं, ये पीरियड एक्चुअली में ये बताता है कि इसमें कितने नंबर ऑफ शेल्स होंगे। जैसे कि मैं आपको एक बड़ा अच्छा सिंपल सा एग्जांपल देता हूं। हम यहाँ पर ना बेटा ये लिथियम लेते हैं, ठीक है। अब इस लिथियम के अंदर तीन नंबर लिखा हुआ है, तो अगर मैं ग्रुप के हिसाब से चलूं, ठीक है, तो ये फर्स्ट ग्रुप में है, और पीरियड के हिसाब चलूं तो सेकंड पीरियड है। तो इसका मतलब पता क्या है, इसका मतलब ये है, सेकंड पीरियड का मतलब है इसके अंदर दो शेल होंगे, और फर्स्ट ग्रुप का मतलब है कि इसके आउटरमोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन होगा। तो जब भी हम इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं, आपने पहले भी पढ़ा हुआ लिथियम का, हमारे पास टू और वन होता है, राइट। तो अगर आप देख सकते हो तो यहाँ पे बेटा ये न्यूक्लियस हो गया, अब यहाँ पर आपके दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और इसके आउटरमोस्ट शेल में बेटा एक इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है। तो इस तरह से बेटा जो ग्रुप है, ये जो पीरियड है, वो किसी के प्रॉपर्टी के बारे में बता देता है, नंबर ऑफ शेल्स उसकी अरेंजमेंट के बारे में बता देता है, ठीक है ना। तो इस बात को थोड़ा सा ध्यान से समझना। तो जो पीरियड है बेटा वो बताता है किसी के नंबर ऑफ शेल्स को, जो ग्रुप है वो ये बताता है कि उसके आउटरमोस्ट शेल में कितने आपके इलेक्ट्रॉन्स होंगे, ठीक है जी।
इसके अलावा अगर आप ध्यान से देखो तो ये थर्ड ग्रुप जो है ना बेटा, यहाँ पर ये वाला देखो, ये देखो, ये 57 से 71 है, यहाँ पे 89 से 103 है। बेटा ये दोनों के दोनों थर्ड ग्रुप में है। इसके एक को हम लेंथेनाइड्स बोलते हैं, दूसरे को एक्टिनाइड्स बोला जाता है, ठीक है। ये दोनों के दोनों थर्ड ग्रुप के मेंबर हैं। अब बात ये है कि ये इतने बड़े, मतलब इसमें इतने ज्यादा एलिमेंट्स हैं कि अगर मैं उसको Periodic Table में डालता, नोट मैं ऑफ कोर्स, अगर वो इनको Periodic Table में डालते तो ये ना एक, अ, डिस्टॉर्ट शेप हो जाता, गंदी सी शेप हो जाती, तो एक सिमेट्री सा दिखाई देता। तो इसलिए उन्होंने क्या किया, इस पोर्शन को ना अलग से नीचे ऐसे दिखा दिया है, ठीक है ना। तो इसको इंटर ट्रांजिशनल, अ, या ट्रांजिशन मेटल्स कहा जाता है बेटा आपका, ये जो नीचे वाले हैं। अब देखो बेटा इनके फीचर्स क्या हैं, ये करते क्या है, ये ऑब्वियसली जैसे आप हायर क्लास में पढ़ोगे तो वहीं पे इसका यूज होता है। अभी के लिए तो बेटा बस हमने ये समझना है कि ये है क्या, ठीक है। आ, आगे जाएंगे तो हम इसको और डिटेल में स्टडी करेंगे, ठीक है। अभी के लिए हम सिर्फ इतना ही पढ़ेंगे। इसके अलावा अगर आप ध्यान से देखो तो जो थर्ड पीरियड है बेटा, जैसे थर्ड पीरियड जो एलिमेंट है कौन से, अगर मैं सोडियम के बारे में बात करता हूँ, I am talking about this one, third period के एलिमेंट, जैसे सोडियम के बात करता हूँ, मैग्नीशियम के बारे में, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine and argon. बेटा ये जितने भी, अ, अगर आपके मैं यहाँ पे देख रहा हूँ, नॉट आर्गन, आर्गन को भी छोड़ देते हैं, यहाँ पे क्लोरीन तक की बात करते हैं, तो ये जितने भी आप यहाँ पे देख रहे हो बेटा, ये एक्चुअली में ना उस पर्टिकुलर, अ, ग्रुप की प्रॉपर्टीज को समराइज करने में हमारी हेल्प कर देता है। मतलब ये कि मुझे सोडियम है ना, तो सोडियम जो होगा मैं देख के बोल दूंगा यार ये फर्स्ट ग्रुप का एलिमेंट है, और क्योंकि ये फर्स्ट ग्रुप का एलिमेंट है तो ये, अ, हमारे एल्कलाइन, अ, एल्कली मेटल्स है, ठीक है। तो अगर पानी से रिएक्ट करूंगा तो स्ट्रॉन्ग एल्कलाइज बनाएंगे वो आपके। अगर मैं मैग्नीशियम की बात करूंगा तो मुझे पता है इसके आउटर शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स होंगे, ठीक है। इसमें नंबर ऑफ शेल्स जो है तीन होंगे, आउटर शेल में दो इलेक्ट्रो, दो इलेक्ट्रॉन्स होंगे, ठीक है। अ, ये, अ, एल्कली अर्थ मेटल्स हैं, ये थोड़ा वीक, मतलब मेरे कहने का मतलब ये है कि उस ग्रुप का जो मेन मेंबर, जो सारे फीचर्स मतलब बता दे, एक ही ऐसा मेंबर जो सबके फीचर्स बता दे, ये वो होते हैं। तो इसलिए याद रखें बेटा, इनको टिपिकल एलिमेंट्स भी कहा गया है। ये जो है ना, ये सब आपके टिपिकल एलिमेंट्स होते हैं। सो, मैं आपको ऑलरेडी अब सारा कुछ बता चुका हूं, बस एक बार ये सबका क्रक्स है कि जो पीरियड है वो हमें क्या बताता है और जो ग्रुप है वो हमें क्या बताता है। सो, बेटा ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, आप प्लीज इसको अंडरलाइन कर सकते हो अपने बुक के अंदर कि जो पीरियड है बेटा वो ये डिटरमिन करता है कि कितने नंबर ऑफ शेल्स है, कितने नंबर ऑफ शेल्स है। और जो ग्रुप है बेटा वो आपको ये बताएगा उसमें कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दी, वैसे अगर आप चाहें तो एक एग्जांपल और दे देता हूं। जैसे कि अगर मान लीजिए कि मैं इसके अंदर ये जो मैग्नीशियम है बेटा इसको, अ, पिक कर लेता हूं, ठीक है। सो देखिए, सो मैग्नीशियम जो है बेटा इसका एटॉमिक नंबर जो है वो 12 है हमारा, ठीक है। 12 जो है इसका एटॉमिक नंबर होता है, मास नंबर 24 इसका होता है, राइट। सो अगर ये 12 की बात करता हूं बेटा तो ऑब्वियस है कि पहली बात ये दो, ये देख रहे हो मैग्नीशियम तीसरा पीरियड है तो इसमें तीन शेल होंगे और दो का मतलब हो इसके एटॉमिक शेल में बेटा दो इलेक्ट्रॉन्स होंगे, तो मैं इसको लिख सकता हूँ 2 8 एंड 2, इस तरह से इसको लिखूंगा। तो मेरे मतलब है ये न्यूक्लियस है बेटा आपका, तो देखिए यहाँ पे दो आपके इलेक्ट्रॉन्स होंगे। अगर मैं यहाँ करूँ तो 8 2 3 4 5 6 सात, आठ, और एक बेटा और है, मैं इसके ऊपर ही बना देता हूँ थोड़ा सा दिखाने के लिए, यहाँ पे ऐसे बना देता हूँ। तो इसके ऊपर बेटा एक हमारा शेल और होगा, इसमें बेटा दो ही होंगे, जैसे एक यहाँ पे एक यहाँ पे, बस that's it, समझ गए। तो इस तरीके से बेटा हम किसी के पीरियड और किसी के ग्रुप को जानकर ये पता कर सकते हैं कि उसमें कितने नंबर ऑफ शेल्स होंगे और आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे। तो एक बार मैं फिर से बता देता हूँ कि पीरियड के केस में जब पीरियड्स देखते हैं उन सब के अगर मैं बात करूँ तो उनके तीन तीन शेल होंगे। जैसे सोडियम के यहाँ पे मैग्नीशियम है, तो जैसे यहाँ पे बेटा देखो तीन लिखा है ना, तो तीन का मतलब है इसके तीन शेल होंगे, मैग्नीशियम के भी तीन होंगे, एल्यूमिनियम के भी तीन होंगे। आ, लेकिन जब मैं नीचे की तरफ जाता हूँ, मतलब जब मैं ग्रुप की तरफ से देखूँगा तो number of shell, number of shell बढ़ते जाएँगे। यही तो चीज हमने पढ़नी है आगे जाके कि ना ग्रुप वाइज देखते हैं तो क्या हो रहा है, कैसे क्या, ये हम सब स्टडी करने वाले हैं। सो आई होप आपको बेटा ये जो सेलिएंट फीचर्स है, ये जो Periodic Table है, इसकी जो हिस्ट्री है वो समझ में आ गई होगी। ठीक है, तो आज के लेक्चर के अंदर बेटा हमने स्टार्ट कर लिया है हमारे CLASS 10th ICSE CHEMISTRY का जो सबसे पहला चैप्टर है, that is periodic table. And I hope आपको बेटा ये समझ में आ गया होगा कि Periodic Table एक्चुअली है क्या, इसकी ओरिजिनेशन कैसे, मतलब कहाँ से ये आया, क्या-क्या चीजों का ध्यान रखा गया इसको बनाते वक्त, एंड इनके क्या-क्या फीचर्स हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो please like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.